Hello friend, welcome to my YouTube channel executive learning. और आज हम पढ़ेंगे भारत और श्रीलंका के संबंध है उनके बारे में पढ़ेंगे। भारत और श्रीलंका दोनों दक्षिण एशियाई राष्ट्र हैं। दोनों ही देश उपनिवेशवाद के शिकार रहे हैं। भारत उन्नीस सौ सैंतालीस में और श्रीलंका उन्नीस सौ अड़तालीस में आज़ाद हुआ। दोनों ही देशों ने गुट निरपेक्षता की नीति को स्वीकार स्वीकारा है। ऐतिहासिक दृष्टि से भी दोनों देश एक दूसरे के काफ़ी नज़दीक हैं। सम्राट अशोक ने अपने पुत्र को बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए श्रीलंका भेजा। वह श्रीलंका में बौद्ध धर्म की बौद्ध धर्म की की नींव जो बौद्ध धर्म बौद्ध धर्म की नींव रखने में सफल हुआ। श्रीलंका भारतीय उपमहाद्वीप का एक अंग है, जो भारत और श्रीलंका के संबंध है। भारत और श्रीलंका दक्षिणी जो एशियाई देश हैं, उनके सदस्य हैं। दोनों ही देश के उपनिवेशवाद के शिकार रहे हैं। दोनों ही देश को, भारत को मिली थी उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वतंत्रता मिली थी, जबकि श्रीलंका को उन्नीस सौ अड़तालीस में। दोनों ही देशों ने गुट निरपेक्षता की नीति अपनाई थी, जो कि उस समय की एक एक कोई सोवियत संघ के गुट में था, कोई यूएसए के। उस समय भारत और श्रीलंका दोनों देशों ने गुट निरपेक्षता की नीति अपनाई थी। ऐतिहासिक दृष्टि से भी देखें तो ये देश एक दूसरे के काफ़ी नज़दीक। सम्राट अशोक ने अपने पुत्र को बौद्ध धर्म के जो प्रचार के लिए क्या श्रीलंका में भेजा था, वह श्रीलंका बौद्ध धर्म बौद्ध धर्म की नींव जो थी उसको रखने में सफल हुए थे। आजकल जो श्रीलंका के अधिकांश जो लोग हैं वो बौद्ध धर्म को फॉलो करने वाले हैं। श्रीलंका भारतीय उपमहाद्वीप का एक अंग है, जो श्रीलंका है कि भारतीय उपमहाद्वीप का एक अंग है। 1948 में स्वतंत्र होते ही श्रीलंका ने 1948 में सीलोन नागरिकता अधिनियम व 1950 में सीलोन संसदीय अधिनियम के द्वारा भारतीय प्रवासियों को मताधिकार के से वंचित कर दिया। भारत और श्रीलंका के बीच विवाद का मुख्य कारण इन प्रवासियों की समस्या को लेकर है। ये भारतीय प्रवासी दक्षिण भारत से श्रीलंका में चाय व रबड़ की खेती करने के लिए लाए गए थे, लेकिन स्वतंत्रता के बाद श्रीलंका सरकार की बढ़ती हुई जनसंख्या के कारण आर्थिक दबाव का अनुभव करने लगा। इसलिए वे चाहते थे कि थे कि प्रवासी भारतीय यहाँ से चले जाएँ। प्रवासी भारतीय के प्रति श्रीलंका सरकार का व्यवहार आपत्तिजनक एवं अन्यायपूर्ण था। उन्नीस सौ अड़तालीस में जब श्रीलंका स्वतंत्र हुआ तो क्या हुआ कि उस समय उन्नीस सौ अड़तालीस में सीलोन नागरिकता अधिनियम व सीलोन संसदीय अधिनियम के द्वारा भारतीय प्रवासियों के मताधिकार को क्या कर दिया, मताधिकार से भारतीय प्रवासियों को क्या वंचित कर दिया गया था श्रीलंका में। भारतीय और श्रीलंका के बीच विवाद का मुख्य कारण इन प्रवासियों की समस्या को लेकर है, क्योंकि जो भारत स्वतंत्रता से पूर्व क्या हुआ था कि जो भारत के प्रवासी थे वो श्रीलंका में चाय व रबड़ की खेती करने के लिए गए थे। तो उस समय क्या हुआ कि श्रीलंका की जो सरकार थी उसकी बढ़ती हुई जनसंख्या के कारण आर्थिक दबाव का अनुभव करने लगा, इसलिए वे चाहते थे कि प्रवासी भारतीय यहाँ से चले जाएं। प्रवासी भारतीय के प्रति श्रीलंका सरकार का व्यवहार आपत्तिपूर्ण एवं अन्यायपूर्ण था।
आपत्तिजनक व अन्यायपूर्ण था। भारतीय सरकार के हस्तक्षेप के लिए तब, भारतीय सरकार को हस्तक्षेप के लिए तब मजबूर होना पड़ा जब श्रीलंका सरकार ने प्लांटेशन लेबर एवं विदेशी व्यावसायिक संगठनों के राष्ट्रीयकरण करने की नीति प्रकट की। यह भारतीय श्रमिकों के साथ अन्याय था। इसके समाधान के लिए भारतीय सरकार ने श्रीलंका सरकार के साथ वार्ता प्रारंभ की। तो जब ये क्या हुआ कि भारतीय सरकार को हस्तक्षेप के लिए तब मजबूर होना जब श्रीलंका सरकार प्लांटेशन लेबर एवं विदेशी व्यावसायिक संगठनों के राष्ट्रीयकरण करने की नीति प्रकट की। तो भारतीय ये क्या था कि भारतीय श्रमिकों के प्रति अन्याय था। इसके समाधान के लिए भारतीय भारत सरकार ने श्रीलंका के साथ वार्ता प्रारंभ की। ये कही नेहरू व कोटेल कोटले वाला समझौता समझौता के तहत भारतीय प्रवासियों की नागरिकता तथा मताधिकार संबंधी अधिकारों के लिए निम्नलिखित शर्तें लागू की गई। प्रथम शर्त थी श्रीलंका सरकार उन सभी भारतीय मूल के लोगों के नाम रजिस्टर करेगी जो श्रीलंका में अस्थायी रूप से रहने के इच्छुक हैं और श्रीलंका में नहीं रहना चाहते उन्हें भारत वापस भेजे। फ़र्स्ट तो वो था कि श्रीलंका सरकार उन सभी भारतीय मूल के नागरिकों का नाम रजिस्टर्ड करेगी जो श्रीलंका में स्थायी रूप से रहने के इच्छुक हैं और जो नहीं रहना चाहते उन्हें भारतीय भारत भेज दिया जाएगा। फ़र्स्ट पॉइंट तो इसका ये था नेहरू कोटले कोटेल वाला समझौता का। भारत से श्रीलंका को अवैध प्रवास शक्तिपूर्ण भारत से जो श्रीलंका में अवैध प्रवास प्रवासी जाएँगे वो उसे शक्तिपूर्ण रोका, शक्तिपूर्वक रोका जाएगा। भारत के लिए चुनाव रजिस्टर अलग बनेगा, जिसके आधार पर ये वे निश्चित संख्या में अपने प्रतिनिधि चुनेंगे। चौथी शर्त थे नागरिकता प्राप्त करने के लिए पड़े आवेदन पत्रों का सरकार जल्दी निपटारा करेगी। जिन भारतीय प्रवासियों को श्रीलंका में नागरिकता नहीं दी जा सकी, उन्हें विदेशी के रूप में रहने की सुविधा दी जाएगी। ये नेहरू कोटेल वाला समझौता था, उसके तहत थे ये पाँच पॉइंट। हालाँकि ये क्या हुआ कि ये समझौता असफल रहा। उन्नीस साठ में श्रीलंका के प्रधानमंत्री पद पर श्रीमती भंडारनायके क्या पदासीन हुई थी। जो उन्नीस साठ में श्रीलंका के प्रधानमंत्री श्रीमती भंडारनायके पदासीन हुई थी। श्रीमती भंडारनायके के कार्यकाल के में श्रीलंका और भारत के मध्य क्या हुए थे, मधुर संबंध रहे। उन्नीस सौ चौसठ में भारत के प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री व श्रीमती भंडार एवं तथा श्रीमती भंडारनायके के बीच एक समझौता हुआ था। इस समझौते के अनुसार वे भारतीय प्रवासी जिसे जिन्हें कि नहीं किसी देश की नागरिकता प्राप्त नहीं हुई, वे दोनों में से किसी एक देश की नागरिकता को अपनाएँगे। इसमें यह हुआ था कि जब भंडारनायक और लाल बहादुर शास्त्री क्या थे के बीच एक समझौता हुआ था, तो उस समझौते के अनुसार वे भारतीय प्रवासी जिन्हें किसी देश की नागरिकता प्रदान नहीं किए हुए दोनों देश में से किसी भी देश में नागरिकता अपनाए अपनाएँ। जिन्हें कि प्रवासी भारतीय हैं वो किन्हें अगर नागरिकता प्राप्त नहीं हुई तो किसी दोनों देश में से किसी एक देश की नागरिकता अपनाएँ।
भारत और श्रीलंका के बीच विवाद का दूसरा मुख्य मुद्दा था कच्छ कच्छ द्वीप टापू का है। यह भारत और श्रीलंका के मध्य स्थित दो सौ एकड़ का एक छोटा सा द्वीप है। यह बिल्कुल आबादी, यहाँ क्या है, बिल्कुल आबादी नहीं है कच्छ द्वीप में। इस द्वीप के आसपास तेल क्षेत्र के काफ़ी बड़े भंडार की आशा की जाती है। भारत ने इस विवाद को समाप्त करने के लिए शांतिपूर्वक संबंधों का विकास करने के लिए 28 जून उन्नीस सौ को एक समझौता द्वारा कच्छ द्वीप टापू पर श्रीलंका का प्रभुत्व स्वीकार कर लिया है। तो ये कच्छ द्वीप कच्छ द्वीप टापू है, इसमें तो ये दो सौ एकड़ का मात्र है, इसमें कोई आबादी भी नहीं है। पर इसमें क्या है कि तेल होने के, तेल के क्षेत्र पर काफ़ी बड़े भंडार होने की आशा की जाती है, इसलिए दोनों देशों के बीच विवाद का क्या था, बिंदु था। भारत ने इस विवाद को समाप्त करने के लिए तथा शांतिपूर्ण संबंधों का विकास करने के लिए अट्ठाईस उन्नीस सौ को एक समझौते के द्वारा कच्छ द्वीप टापू पर श्रीलंका का प्रभुत्व स्वीकार कर लिया गया। उन्नीस सौ बयासी तक भारत व श्रीलंका श्रीलंका व भारत के संबंध सामान्य रहे। उन्नीस सौ उन्नीस सौ बयासी में जातीय समस्या एक बार फिर दोनों देशों के संबंधों को प्रभावित किया। श्रीलंका में आबादी का सेवेंटी फोर परसेंट सिंहली, तेरह परसेंट के श्रीलंका के तमिल तथा छः परसेंट भारतीय मूल के तमिल हैं और अन्य लोग हैं। श्रीलंका के बहुसंख्यक सिंहलियों द्वारा तमिलों के प्रति आर्थिक, सामाजिक तथा राजनीतिक प्रति क्षेत्र में भेदभाव किया जाता था। उसके साथ नौकरियों में भी भेदभाव किया जाता था। इसके विरोध में श्रीलंका के तमिल समुदाय ने अपने आप अपने आप को तमिल यूनाइटेड लिबरेशन फ्रंट टल्फ नाम के राजनीतिक संगठन में संगठित कर रखा है, जो समय समय पर तमिलों के संतोष को व्यक्त करता रहता है। तो उन्नीस सौ बयासी तक तो भारत और श्रीलंका के संबंध सामान्य रहे, मगर उसके बाद क्या हुआ कि जातीय समस्या फिर एक बार दोनों देशों में प्रभावित किया था संबंधों को। दोनों जातीय समस्या ने एक बार फिर दोनों देशों के संबंधों को प्रभावित किया। श्रीलंका में क्या है कि सेवेंटी फोर परसेंट तो सिंहली, उसके बाद श्रीलंका के तमिल है थर्टी परसेंट और छः परसेंट है भारतीय मूल के तमिल और अन्य लोग हैं। श्रीलंका के बहुसंख्यक सिंहलियों द्वारा तमिलों के प्रति आर्थिक, सामाजिक तथा राजनीतिक प्रति क्षेत्र में भेदभाव किया जाता था। उनके साथ नौकरी नौकरी में भेदभाव किया जाता था। इसके विरोध में श्रीलंका के तमिल समुदाय ने अपने हितों के लिए क्या किया, Tamil United Liberation Front TULF नाम के राजनीतिक संगठन में संगठित कर रखा था, जिस जो समय समय तमिलों के तमिलों के संतोष को व्यक्त करता रहता था। उन्नीस उनतीस जुलाई उन्नीस सौ सतासी को भारत और भारत के राष्ट्र प्रधानमंत्री राजीव गांधी और श्रीलंका के राष्ट्रपति जयवर्धने के बीच समझौता हुआ। अठा इस अठारह सूत्रीय समझौते को कोलंबो समझौता भी कहते हैं। यह समझौते समझौता क्या था, श्रीलंका में युद्ध विराम कर उसकी एकता व अखंडता की गारंटी देता है। यह यह समझौता तमिल होमलैंड का ज़िक्र किए बिना उत्तर पूर्वी प्रांतों में तमिलों के आदतन आवास क्षेत्र स्वीकार करता है, जहाँ उनकी अपनी निर्वाचित प्रांतीय परिषद होगी, अपना गवर्नर, मुख्यमंत्री व मंत्रिमंडल होगा। यह समझौता दक्षिण एशिया में शांति स्थापित व विदेशी हस्तक्षेप को नेस्त नाबूद करने का प्रयत्न है। जो राजीव गांधी और जयवर्धने के बीच समझौता हुआ, अठारह सौ तेईस का लंबा समझौता था। इसके क्या था कुल मिलाकर इसका जो था कि श्रीलंका की एकता और अखंडता को बनाए रखने के लिए ये समझौता था। राजीव व जयवर्धने समझौते के अंतर्गत भारतीय शांति सेनाएँ श्रीलंका भेजी गई। इस शांति इस शांति सेना का उद्देश्य तमिल मुक्ति चीतों के गढ़ जाफना को घेरकर उन्हें आत्मसमर्पण समर्पण के लिए बाध्य करना था। भारत द्वारा श्रीलंका भेजी गई सेनाओं की भारत में कड़ी निंदा की गई, क्योंकि यह शांति सेना न होकर विद्रोहियों को लड़ने की सेना दिखाई देने लगी, जो उन्नीस सौ सत्तर नब्बे तक शांति सेनाओं को वापस बुला लिया गया था। ये जो राजीव जयवर्धने समझौता उसमें क्या था कि भारत की जो शांति सेना थी उसे श्रीलंका में जाकर तमिल मुक्त चीतों के गढ़ में जाफना को घेर कर आत्मसमर्पण करने के लिए बाध्य करना था। हालाँकि इसके भारत में काफ़ी कड़ी निंदा भी हुई और क्योंकि वह शांति सेना क्या थी, विद्रोहियों को लड़ने के लिए लड़ने वाली सेना दिखाई देने लगी। और जो विद्रोही थे तो वो तमिल मूल के थे, उन्हें कहीं ना कहीं भारत, वो भारत के थे, तो इसलिए उनकी आलोचना हुई थी। उन्नीस सौ उन्नीस उन्नीस सौ नब्बे तक शांति सेनाओं को वापस बुला लिया गया था। सत्ताईस दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे को श्रीलंका के पीएम भारत आए। उस समय उन्नीस सौ अट्ठानवे में पीएम क्या भारत आए और महत्वपूर्ण उपलब्धि के रूप में दोनों देशों के बीच स्वतंत्र व्यापार समझौता संपन्न हुआ। दो, दो, दो हज़ार ईस्वी में यह समझौता लागू हुआ। 2000 में क्या हुआ कि श्रीलंका के जातीय संघर्ष एक बार फिर तेज हो गया। इस बार श्रीलंका सरकार ने इस समस्या को समाधान के लिए पूरी पूरी गंभीरता से प्रयत्न किया। तमिल चीतों के संगठन लिट्टे को उत्तरी जाफना से खदेड़ कर खदेड़ दिया। इस विरोध में लिट्टे ने अब तक का सबसे बड़ा हमला करके एलिफेंट एलिफेंट दर्रे पर कब्जा कर, कर किया। 2001 में नॉर्वे द्वारा मध्यस्थता करके अनिश्चित काल के लिए युद्ध विराम किया गया। 2002 में फिर जातीय संघर्ष हुआ और इस बार तो श्रीलंका जो सरकार थी वो उसे इस जातीय समस्या को पूरी तरह समस्या का हल करना चाहती थी। तमिल चीतों के संगठन लिट्टे को ऊपरी जाफना से खदेड़ दिया। इन्होंने विरोध में जो तमिल लिट्टे थे इन्होंने क्या किया, अपना अपना सबसे बड़ा हमला करके एलिफेंट दर्रे पर कब्जा किया। 2001 में नॉर्वे की मध्यस्थता करके निश्चित निश्चित काल के लिए युद्ध विराम कर दिया गया। श्रीलंका सरकार द्वारा लिट्टे के बीच युद्ध फिर शुरू हो गया और 2009 में क्या हुआ कि श्रीलंका सरकार ने लिट्टे उग्रवादियों का सफाया करने के बाद ये रोका। 2009 में क्या किया, प्रभाकरन मरे थे उस समय, प्रभाकरन मरा था उसमें तो उस समय के उस समय उसी के साथ रिलेटेड उग्रवाद का जो उग्रवाद था वो बिल्कुल श्रीलंका में से समाप्त हो गया। भारत और श्रीलंका के संबंधों में मुख्य दो मुद्दे हैं। श्रीलंका के आंतरिक रूप से विस्थापित तमिलों का पुनर्स्थापन, जिसके बारे में भारत समय समय पर मानवीय सहायता और राहत सामग्री उपलब्ध कराता रहा है। दूसरा मुद्दा है तमिल समस्या के, के समाधान का है। भारत और श्रीलंका के संविधान और राष्ट्रीय एकता के अंतर्गत तमिल समस्या का राजनीतिक समाधान चाहता है, जिसे में तमिलों को स्वतंत्रता दिए जाने का मुद्दा भी शामिल है। उसके बाद हो गया मछुआरा विवाद। एक मछुआरा विवाद भी है भारत और श्रीलंका के बीच, जो कि श्रीलंका के नौसैनिकों के कार्मिकों द्वारा पाक डच जलडमरू है, जो कि भारत और श्रीलंका के बीच है, जहां भारत और श्रीलंका के केवल बारह समुद्री मील से अलग होते हैं। समुद्र भारत और श्रीलंका के बीच क्या है, बारह समुद्री मील बाईस किलोमीटर है करीब करीब एक दूसरे देश को अलग करते हैं जब पाक जलडमरू से। भारतीय मछुआरों के मछली पकड़ने पर गोलीबारी की कथनी घटनाएं होगी, जिसके कारण भारत और श्रीलंका के रिश्तों में खटास आई है। भारत के विदेश मंत्री ने ये 2015 में ये उठाया था, अब इसको रिजॉल्व करने के लिए कोशिश की जा रही है। उसके बाद हो गया विकास सहयोग। भारत ने श्रीलंका को खाद्य पदार्थों के लिए दो हज़ार दो हज़ार पंद्रह सोलह में सौ मिलियन डॉलर दिया था, इकतीस मिलियन डॉलर गेहूं की आपूर्ति के लिए दिए थे, पेट्रोलियम उत्पादन के लिए दिए थे, सौ मिलियन डॉलर की राशि प्रदान की गई थी भारत के द्वारा श्रीलंका को। नवंबर 2019 में पीएम मोदी पीएम ने मोदी ने कहा कि श्रीलंका के नए राष्ट्रपति गोटबाया राजपक्षे के साथ बातचीत के बाद संबंधों में सुधार के लिए भारत श्रीलंका में बुनियादी ढांचा परियोजनाओं में 400 मिलियन का निवेश करेगा। उसके बाद हो गया एक ही चीन का मुद्दा है, जो कि भारत और श्रीलंका के बीच रिश्तों में खटास पैदा करता है। हाल के वर्षों में श्रीलंका विशेष रूप से नौसेना समझौते के मामले में चीन के करीब चला गया। भारत हिंद महासागर क्षेत्र में सबसे भारत हिंद महासागर क्षेत्र में सबसे पावरफुल देश है। चीन नियमित रूप से श्रीलंका में नव साम्राज्यवाद के माध्यम से हिंद महासागर क्षेत्र में अपनी उपस्थिति बढ़ा बढ़ा रहा है। यह भारत के लिए चिंता का कारण है। चिंता चीन का कदम न केवल भारत की शक्ति को प्रभावित कर रहा है, बल्कि श्रीलंका की संप्रभुता को भी प्रभावित कर रहा है। तो ये तो ये जो चीन का मुद्दा है कि क्योंकि चीन भारत हर तरह से भारत को छीनने की कोशिश कर रहा था, इसके इसलिए चीन का दखल अंदाज बहुत ज़्यादा है हिंद महासागर में, जो कि दोनों देश के लिए चिंता का विषय है। एक है और इसके साथ है भारत, जो भारत और श्रीलंका है, इसमें सार्क के दोनों मेंबर भी हैं, सार्क के मेंबर भी हैं, साउथ सार्क के मेंबर हैं दोनों देश, भारत और श्रीलंका। तो ये हो गया भारत और श्रीलंका के बीच संबंध, इन दोनों के बीच जो संबंध है इसके बारे में है। If you like this video please subscribe my channel and like and like and comment on this video.